हेलो फ्रेंट्स नमस्कार कैसे हो आप सब लोग अनूप सेमवार ब्लोग में आपका स्वागत है मैं हूँ अभी चनपतीरी डिस्टिक के विकासखंड नरेदनगर में जो की रिशी केस से 35 किलोमीटर पे है बारिस बहुत हो रही है तो बारिस के कारण मुझे यहीं रुकना पड़ा क्योंकि मुझे जाना था देरदून अपने घर लेकिन यहीं रुकना पड़ा अभी थोड़ा बारिस बंद हुई है मैं जा रहा हूँ ब्लोग की तरफ क्योंकि मेरी गाड़ी खड़ी है एक मेने से गैराज में ना मैं स्टार्ट कर पाया ना मैं सपाई कर पाया गाड़ी की तो मैं जा रहा हूं अभी गाड़ी को स्टार्ट करने करते लाड़ी की तो मैं मैं जासा हूं जासा धार्ट कर ना मैं सटार्ट कर पाया रहा हुआ कर बदासे तो मैं सटार्ट कर दो घ्र गाड़ी तो ड़ घर दो आ लिए तो मामा भाड़ी है मैं पिकास खंड फकोट में पहुंच चुका हूँ यह हमारा कारेल है चारो तरब कोरा ही कोरा छा रखा बरसाद के दिन हैं तो कोरा छाए गई अब मैं पहुंच चुका हूँ गैराज में यह है मेरी कार बहुत दिन से खड़ी है गैराज में अब इसको मैं बहार निकालूँगा बहुत टाइम से स्टार्ट नहीं भी मेरी गाड़ी तो मैं आज इसको पहले स्टार्ट करूँगा अब मैं इसकी सपाई सुरू करता हूँ अब मैं इसकी स्टार्ट करता हुआ इसकी स्टार्ट करता हुआ है अब गाड़ी की सपाई के बाद मैं ने गाड़ी गैराज में खड़ी कर दी है अब मैं चलता हूँ कमरे पे खाना बनाता हूँ संडे का दिन है तो आज मैं आराम से करता हूँ सारे काम सुबे से और सारे काम कर चुका हूँ अब खाना बनाना रहे गया चलो चलते हैं रूम पे अब मैं रूम पे पांच चुका हूँ इस गुरूजी बैठे वे बाहर पे गुरूजी बन गया खाना? यह है मेरा रूम यह है कीचन अब कीचन में पाहँ चुका हूँ चाने पीने की सारी तयारिया मैं कर चुका हूँ प्याज लसुन टमाटर कर चुके हैं चावल भी वो चुका हूँ आज मैं बना रहा हूँ अर्वी के पत्तों का साग यह मैंने सुबह ही तैयारी कर दी थी कुकर में पका दिया था अब बनाने की तैयारी करता हूँ मैं अर्वी के पत्तों का साग और चावल बन चुके हैं अब हम आए खाने की तैयारी करता हूँ दोस्तों कैसी लगी मेरी वीडियो यदि वीडियो पसंद आए तो सस्क्राइब, लाइक, कमेट जरूर करें मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में जय उत्राखन